Hello everyone, welcome to my channel Wangxian cute love story. तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी स्टोरी don't leave me का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। और जो कोई चैनल पर न्यू स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं। तो लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि ईबो चैंग के साथ जान की कंपनी में जाता है, जिसे देखकर ईबो पूरी तरीके से शॉक्ड हो गया था। उधर कंपनी में जान ईबो से कुछ कहने की कोशिश कर रहा था, तभी वहाँ चेंग आ जाता है, जिस पर जान थोड़ा गुस्सा हो जाता है, लेकिन तभी चेंग ईबो को लेके वापस अपनी मेंशन में चला जाता है। अब हम उसके बाद देखते हैं ईबो जो चेंग के साथ ऑफिस से निकलता है। चेंग जो ईबो को घूर रहा था, ईबो कहता है क्या हुआ? चेंग कहता है क्या हुआ? ईबो कहता है मैं तुमसे वही पूछ रहा हूँ, तुम मुझे ऐसे क्यों घूर रहे हो? चेंग के फेस पे एक स्माइल आ जाती है और वो ईबो को टीस करने की कोशिश करता है। वो ईबो से कहता है, ईबो तुम मेरे गगा के साथ क्या कर रहे थे? ईबो जो थोड़ा घबरा जाता है और कहता है कि क्या मैं मैं कुछ भी नहीं कर रहा था। तभी चेंग कहता है पर गगा तुम्हारे इतने करीब क्यों थे? ईबो चेंग की तरफ देखता है और कहता है बिल्कुल नहीं, और हम करीब नहीं थे। चेंग कहता है झूठ मत बोलो, मैंने तुम्हें देखा, गगा कुछ तुमसे कह रहे थे ना, वैसे गगा तुमसे क्या कह रहे थे? ईबो कहता है you shameless person, दूर रहो मुझसे, और तुम्हारे गगा मुझसे कुछ नहीं कह रहे थे, समझे तुम? ऐसा कह के वो जल्दी से लिफ्ट के अंदर जाता है। चैंग के फेस पे एक बड़ी सी स्माइल आ जाती है। दोनों कंपनी से बाहर जाते हैं और अपनी कार में बैठते हैं और वापस मेंशन में चले जाते हैं। उधर जान जो ईबो और चैंग के जाने के बाद एक गहरी सी सांस लेता है और वहीं अपनी चेयर पे बैठ जाता है। वो अपने मन में कहता है मैं कब ईबो से ये बात कहूँगा, पता नहीं जब भी मैं उससे अपने दिल की बात कहने जाता हूँ हमेशा कोई ना कोई आ जाता है। आह ईबो, मैं तुमसे बहुत कुछ कहना चाहता हूँ, लेकिन पता नहीं मुझे कब टाइम मिलेगा और मैं कब तुमसे अपने दिल की बात कहूँगा। ऐसा कह के जान के फेस पे एक बड़ी सी स्माइल आ जाती है। उधर जान और ईबो जैसे ही मेंशन में एंटर करते हैं, यानली उन दोनों के पास आती है और कहती है तुम दोनों आ गए, क्या तुम दोनों ने फाइल जान को दी? चैंग कहता है हाँ हमने गग्गा को फाइल दे दी, और वैसे भी सीजे आप प्लीज़ ये सब करने के लिए किसी और को भेजा कीजिए, आपको हमेशा पता है गग्गा जब भी ऑफिस में होते हैं तो कितना गुस्से में होते हैं। यानली कहती है तो क्या हुआ, क्या जान ने तुम्हें डांटा? चैंग कहता है आपको पता है ना वो इतना गुस्से में होते हैं तो कैसे देखते हैं, उनके डांटने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो वैसे ही डर जाता हूँ। यानली के फेस पे एक स्माइल आ जाती है। तभी वो ईबो और चैंग से कहती है जाओ तुम दोनों फ्रेश अप हो लो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाती हूँ। चैंग एक स्माइल करता है और ईबो और चैंग दोनों अपने रूम में चले जाते हैं। अब हम सीधा इवनिंग का सीन देखते हैं। हम देखते हैं यानली जो किचन में खाना रेडी करवा रही थी। तभी ईबो और चैंग किचन में आते हैं। यानली ईबो की और चैंग की तरफ देखती है और कहती है, आज मैंने सबके लिए एक सरप्राइज प्लान किया है। चैंग कहता है, वो क्या है? यानली कहती है, मैंने अगर तुम्हें अभी बता दिया तो वो सरप्राइज कैसे रहेगा? चैंग कहता है, सीजे बताइए ना, आपको पता है ना कि मुझे ये सरप्राइज जैसी चीज़ें हजम नहीं होती और मुझे प्लीज़ जानना है, बताइए ना। यानली कहती है, बिल्कुल नहीं, तुम्हें वेट करना होगा, समझे तुम? ईबो जो स्माइल कर रहा था। यानली कहती है, देखो ईबो कितना अच्छा बच्चा है, वो कभी किसी चीज़ की जिद नहीं करता। चैंग नैरो आइज करके ईबो की तरफ देखता है और कहता है, मुझे पता है सीजे, आप मुझसे ज़्यादा ईबो से प्यार करती हैं। यानली एक स्माइल करती है और कहती है, बिल्कुल मैं अपने ईबो से बहुत प्यार करती हूँ। ऐसा कह के वो ईबो के फोरहेड पे किस कर लेती है। ईबो की स्माइल और बड़ी हो जाती है। मिसेस मिसेस जियो और लिली जो ये सब कुछ देख रही थी, उन्हें बहुत गुस्सा आ रहा था। लिली कहती है, आंटी आपको नहीं लगता इस लड़के ने इस घर के लोगों पर पता नहीं क्या जादू कर रखा है, सब इसे इतना प्यार क्यों करते हैं? आंटी एक स्माइल करती है और कहती है, लिली बस तुम वेट करो, देखो मैं इस लड़के के साथ अब क्या करती हूँ। तुम देखना ये लड़का ये लड़का मुझे भी उतना ही परेशान कर रहा है जितना तुम्हें। लिली के फेस पे एक डेविल जैसी स्माइल आ जाती है। अब हम सीधा इवनिंग का सीन देखते हैं। हम देखते हैं सभी लोग टेरेस पर थे, सबकी आंखें बड़ी बड़ी हो रखी थी। चैंग कहता है, सीजे ये सब कुछ आपने किया? याली कहती है, ऑफ कोर्स मैंने किया, कैसा लगा तुम्हें? चैंग कहता है, ये तो बहुत खूबसूरत है। ऐसा कह के वो याली के गले लग जाता है। तभी याली ईबो से कहती है, ईबो तुम्हें कैसा लगा है? ईबो कहता है, मुझे तो समझ नहीं आ रहा कि ये क्या है, ये तो बहुत ब्यूटीफुल है सीजे, बहुत ज़्यादा। याली एक बड़ी सी स्माइल करती है। तभी लिली और आंटी वहाँ जाती हैं। लिली कहती है, सच में सीजे, आपने तो सच में इस टेरेस को कितना खूबसूरत बना दिया है। तभी आंटी कहती है, पर यानली ये सब कुछ तुमने क्यों किया, क्या कुछ आज स्पेशल डे है? यानली एक स्माइल करती है और कहती है, नहीं आंटी आज कोई स्पेशल डे नहीं है, मैं तो बस चाहती थी कि जब तक मैं यहाँ हूँ तब तक सबके साथ थोड़ा अच्छे से टाइम स्पेंड किया जाए, और मैं चाहती थी क्यों ना हम सब आज टेरेस पर डिनर करें। सभी के फेस पे एक स्माइल आ जाती है। तभी चैंग कहता है, सीजे गग्गा कब आ रहे हैं, मुझे बहुत भूख लगी है, ऐसे भी इतना डिलीशियस खाना देखकर मुझसे तो वेट ही नहीं हो रहा। यानली कहती है, थोड़ी देर और, मैंने जान को कॉल किया था, उसने कहा था वो थोड़ी देर में आ रहा है। चैंग कहता है, पर गग्गा को बोलो जल्दी आने के लिए, मैं ये खाना देख के वेट ही नहीं कर पा रहा। ऐसा कह के वो खाने के पास जाता है। तभी यानली चेंग का हाथ पकड़ लेती है और कहती है, बिल्कुल नहीं, जब तक जान नहीं आ जाएगा तब तक कोई खाना स्टार्ट नहीं करेगा, समझे तुम, ऐसा कहती है। चेंग और ईबो दोनों हंसने लगते हैं। अब हम थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं। हम देखते हैं जान जो नीचे आता है वो किसी को नीचे नहीं पाता। तभी वो एक मेड से पूछता है कि सब लोग क्या कहाँ हैं। मेड कहती है सब लोग टेरेस पे हैं और आप आपका वेट कर रहे हैं सर। जान हूँ कहता है, अपने रूम में जाता है, अच्छे से फ्रेशन अप होता है, ड्रेस चेंज करता है और सीधा टेरेस पे जाता है। टेरेस को देखकर जान भी एकदम से शॉक्ड हो जाता है और वो यानली से कहता है, सीजे ये सब क्या है? यानली एक स्माइल करती है और कहती है, जान क्या तुम्हें अच्छा लगा? जान एक छोटी सी स्माइल करता है और कहता है, ऑफकोर्स सीजे ये बहुत अच्छा है, पर ये सब आपने क्यों किया? यानली कहती है, तुम सब लोग मुझसे बिल्कुल प्यार नहीं करते, मैं तुम सब लोगों के लिए कितना करती हूँ, सब यही क्यों पूछ रहे हैं मैंने ये क्यों किया? क्योंकि मैं तुम सब लोगों के साथ टाइम स्पेंड करना चाहती हूँ जब तक मैं यहाँ हूँ, इसलिए मैं चाहती थी क्यों ना हम अच्छे से आज टेरेस में टाइम स्पेंड करें, और तुम सब यही पूछ रहे हो कि मैंने ये क्यों किया, मैंने ये क्यों किया। तभी जान यानली के पास आता है और यानली के शोल्डर पे हाथ रखता है और कहता है, सीजे मैं तो बस जस्ट पूछ रहा था, आपको इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं थी। यानली कहती है, इसमें परेशान होने वाली क्या बात है जान, तुम अच्छे से जानते हो कि मुझे ये सब करना कितना अच्छा लगता है, और जब मैं यहाँ से चली जाऊँगी तो तुम जानते हो ना मैं तुम सब लोगों को कितना मिस करूँगी, ऐसा कहती है। यानली की आंखों में थोड़े आंसू आ जाते हैं। तभी जान चेंग जो यानली के पास आते हैं और कहते हैं, सीजे आपको मिस करने की क्या ज़रूरत है, ये घर आपका है, आप जब चाहे यहाँ आ सकती हैं, जब चाहे यहाँ आके रह सकती हैं। यानली के फेस पे एक स्माइल आ जाती है। तभी वो कहती है, ठीक है चलो चलो सब बैठ जाओ अच्छे से, नहीं तो डिनर ठंडा होने को है। सब स्माइल करती हैं और बैठ जाती हैं। ईबो जो दूर खड़ा था, लिली जैसे ही ये देखती है कि उसे जान के पास जाके बैठना है, वो जल्दी से दौड़ के जाती है और जान के पास जाके बैठ जाती है। ईबो जो अभी भी जान को देख रहा था, जान जिसकी पर नजरें बस ईबो पर ही थी। जान चाहता था कि ईबो उसके पास आके बैठे। ईबो जो धीरे धीरे जान के पास आने ही वाला था कि लिली दौड़ के आती है और जान के पास आके बैठ जाती है। जान जब लिली को देखता है तो उसे गुस्सा तो आता है, लेकिन वो कुछ नहीं कह सकता ना। ईबो जब लिली को जान के पास देखता है तो उसे बहुत बुरा लगता है, उसे एक अलग ही फीलिंग हो रही थी, उसे जलस वाली फीलिंग हो रही थी, लेकिन वो कुछ भी नहीं कहता और धीरे से जाके चैंग के पास जाके बैठ जाता है। चैंग जो ईबो की तरफ देखता है, एक स्माइल करता है। ईबो भी थोड़ा उदास था, लेकिन वो किसी को सो नहीं होने देता और वो भी चैंग की तरफ एक स्माइल करता है।
जान जो अभी भी बस ईबो की तरफ ही देखे जा रहा था। तभी आंटी जो जान को देख रही थी वो गुस्से में अपनी मुट्ठियां बीच लेती हैं। उधर लिली जो बार बार किसी ना किसी बहाने से बात करते करते जान को टच करने की कोशिश कर रही थी। जान को बहुत अनकंफर्टेबल फील हो रहा था, लेकिन तभी वो लिली से कहता है, मिस लिली आप खाना खाइए। लिली कहती है, पर जान का आप मुझे ऐसे क्यों बात करते हैं, आप मुझसे मिस लिली कहते हैं, आप मुझे लिली भी तो कह सकते हैं ना। जान एक छोटी सी स्माइल करता है और कहता है, ठीक है लिली, अब तो तुम खाना खाओ। लिली कहती है, पर जानगा मुझे आपको सर्व करने दीजिए ना। तभी आंटी कहती है, जान करने दो ना उसे, उसे हर काम की आदत होनी चाहिए। जान जो बस आंटी की तरफ देख रहा था। याली को तो बहुत बुरा लग रहा था, लेकिन वो जानती थी कि अगर उसने कुछ कहा कुछ कहा तो ये सारा माहौल अभी ख़राब हो जाएगा। लिली जो जान को खाना सर्व करने लगती है। जान जो ईबो की तरफ देख रहा था, लेकिन ईबो अपनी नज़रें नीचे कर लेता है और वो बिल्कुल जान की तरफ नहीं देख रहा, क्योंकि उसे बहुत गुस्सा आ रहा था और वो नहीं चाहता था कि वो जान की तरफ देखे और जान को बिल्कुल भी ऐसा फील हो कि ईबो जेलस फील कर रहा है। उधर चैंग जो ये सब कुछ देख रहा था, तभी चैंग लिली से कहता है, लिली क्या तुम सारा खाना जानका को दे दोगी, हमारी प्लेट में भी सर्व कर दो। लिली चैंग की तरफ गुस्से में देखती है और कहती है कहती है बिल्कुल चैंग क्यों नहीं, मैं तुम्हें बिल्कुल खाना परोसूंगी, ऐसा कहती है और जान के पास से खड़ी होकर चैंग को खाना परोसने लगती है। चैंग को बहुत हंसना आ रहा था। तभी लिली जिसकी आंखों में गुस्सा साफ था, वो अपने मन में कहती है, एक बार मेरी जानका से शादी होने दो तो मैं तुम्हें इस घर से ही निकाल फेंकूंगी, तुम खुद को क्या समझते हो, समझे तुम। चैंग जो बस लिली की तरफ ही देख रहा था। जान जो ईबो की तरफ देख रहा था, पर ईबो एक बार भी जान की तरफ नहीं देखता, इसलिए जान को थोड़ा गुस्सा आने लगता है। याली जो ये सोच पा रही थी कि जान ईबो की तरफ देख रहा है पर ईबो जान की तरफ नहीं देख रहा। तभी याली कहती है, ईबो ईबो जो याली की तरफ देखता है। याली कहती है, ईबो खाना शुरू करो। ईबो हूँ कहता है। सभी लोग खाना खाने लगते हैं। जान बीच बीच में बस ईबो की तरफ ही देख रहा था, पर ईबो एक बार भी पलट कर जान की तरफ नहीं देखता। ईबो जान का अब खाने पर बिल्कुल फोकस नहीं था। वो चाहता था कि ईबो उसे देखे, लेकिन ईबो ईबो बिल्कुल नहीं चाहता था कि वो उसे देखे, क्योंकि उसे पता था कि उसकी जलसी जान आसानी से समझ जाएगा।
थोड़ी देर में सभी का खाना फिनिश हो जाता है। एक मेड आती है और सारी जगह को क्लीन करती है। सभी लोग ऊपर टेरेस पे बैठे हुए थे, आपस में बातें कर रहे थे। ईबो जो बिल्कुल चुपचाप बैठा हुआ था। आंटी जो बातें कर रही थी, याली से कुछ कह रही थी। तभी आंटी बातों ही बातों में कहती है याली मुझे लगता है कि तुम्हें अपने जाने से पहले जान के लिए भी एक अच्छी सी लड़की देख लेनी चाहिए, क्योंकि तुम चली जाओगी तो इस घर में कोई तो ऐसा हो जो चैंग और जान का ख्याल रख सके। जब लिली ये सुनती है तो उसके फेस पे एक स्माइल आ जाती है और वो थोड़ा शर्माने का नाटक करती है। तभी याली कहती है, आपने सही कहा आंटी, लेकिन जान के लिए ऐसी कोई लड़की मिलनी भी तो चाहिए। तभी जान कहता है, पर मुझे शादी नहीं करनी। आंटी कहती है, जान, तुम्हें शादी क्यों नहीं करनी? तुम्हें शादी करनी होगी। अब तुम शादी नहीं करोगे तो कब करोगे? तुम अच्छे से जानते हो, तुम्हारे जाने, याली के जाने के बाद इस घर को संभालने वाला कोई तो चाहिए। जान जो आंटी की तरफ़ देखता है, तभी याली कहती है, अगर ऐसी लड़की मिली तो मैं ज़रूर जान की शादी उससे कर दूँगी। तभी आंटी कहती है, बिल्कुल, तभी तो मैंने जान के लिए एक लड़की देख रखी है। याली को पता था कि आंटी किसके बारे में बात कर रही हैं। आंटी कहती है, लिली लिली सब कुछ कर सकती है, तुम्हें पता है वो सब कुछ कर सकती है, सारा घर का काम कर लेती है और वो पूरा घर अच्छे से संभाल सकती है। याली चुप बस लिली और आंटी की तरफ़ देख रही थी। लिली अपना शर्मा के फेस नीचे कर लेती है। जान जान जो गुस्से में आंटी की तरफ़ देख रहा था और कहता है, आंटी मैंने पहले भी कहा है कि मुझे शादी नहीं करनी। उधर ईबो जैसे ही ये सब कुछ सुनता है तो उसे अपने हार्ट में एक पेन फील होता है। उसे बहुत बुरा लग रहा था, उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसे रोना आ रहा है, लेकिन वो रोता नहीं है। वो अपना फेस उधर उधर कर लेता है। वो चैंग से कहता है, चैंग क्या हमें नीचे रूम में चलना चाहिए? हमारा प्रोजेक्ट अभी बाकी है ना? चैंग कहता है, पर ईबो सब ऊपर है, देखो कितना अच्छा है। याली कहती है, ईबो तुम कहाँ जा रहे हो? ईबो कुछ भी नहीं कहते। तभी याली कहती है, आज हम सब नाइट टेरेस पे ही स्पेंड करेंगे, ठीक है? ऐसा कह के उन्होंने टेरेस पे बहुत सारे गद्दे लगा के रखे थे। सभी एक एक करके अपने अपने गद्दों पे चले जाते हैं। उधर जान जो खड़ा होके किसी से फ़ोन पे बात कर रहा था, जान थोड़ा गुस्से में भी था ईबो की वजह से। याली जो चैंग के पास जाके लेट जाती है, आंटी और लिली एक बैठी, लेकिन ईबो अकेला ही गद्दे पे लेटा हुआ था। तभी जान जो आता है और देखता है कि वहाँ कोई कहीं दूसरी जगह कोई प्लेस नहीं है। तभी यानली कहती है, जान क्यों ना तुम ईबो के पास जाके लेट जाओ, क्योंकि मैंने ऊपर कहा था लेकिन शायद उन्होंने अच्छे से नहीं सुना, इसलिए मेरे ने इतनी बिस्तर डाले। चैंग कहता है कोई बात नहीं सीजे। वो तो अपने मन में बहुत खुश हो रहा था। उधर ईबो जब ये सुनता है तो उसकी हार्ट बीट एकदम से बढ़ जाती है और वो अपने हाथ को चेस्ट को पकड़ लेता है और कहता है कि क्या जान का मेरे पास, पर क्यों? तभी वो जान की तरफ देखता है। जान एक स्माइल करता है और ईबो के पास आके लेट जाता है। लिली को बहुत गुस्सा आ रहा था। उधर आंटी कहती है, तुम तुम इडियट, तुम जाके क्यों नहीं लेट गई बिस्तर पर? लिली कहती है कि क्या पागल है आंटी, मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ, आप जानती हैं यहाँ सभी लोग हैं, ऐसा कहती है। आंटी जो गुस्से में ईबो की तरफ देख रही थी, चैंग या ली जो बातें कर रहे थे सभी लोग। उधर जान जो धीरे धीरे ईबो के बिल्कुल करीब आ जाता है। तभी वो एक ब्लैंकेट लेता है और अपने और ईबो के ऊपर डाल लेता है। ईबो को बहुत अजीब फील हो रहा था। तभी ईबो जो देखता है कि जान बिल्कुल ईबो के से चिपक गया है। तभी ईबो जान की बॉडी ईबो से पूरी तरीके से टच हो रही थी। बेचारा ईबो, उसे बहुत अजीब लग रहा था, उसकी बॉडी शेक कर रही थी। तभी ईबो जो जान से थोड़ा थोड़ा दूर जाने लगता है कि जान तभी अपना हाथ ईबो की कमर पर रख देता है और उसे उधर जल्दी से ईबो को पकड़ के अपनी तरफ खींच लेता है और धीरे से ईबो के कान में कहता है, चुपचाप से ऐसे ही लेटे रहो, कहाँ जा रहे हो? हम्म। ईबो जब ये सुनता है तो पूरा शॉक्ड हो जाता है और वो चुपचाप से जान के पास लेटा रहता है। चेंग और याली ये सब कुछ देख रहे थे। दोनों को बहुत हंसना आ रहा था। चेंग देख पा रहा था कि ईबो कितना डरा हुआ है। चेंग कहता है, सीजे ये गलत बात है, बेचारा पुअर ईबो, देखो वो किस तरीके से घबरा रहा है। याली कहती है, तुम चुप रहो, जान सब कुछ संभाल लेगा, समझे तुम। उधर जान जो ईबो की नेक पे गहरी गहरी सांसें ले रहा था। जान को ईबो की वो गरम गरम सांसें फील हो रही थी। बेचारा ईबो, उसकी तो हार्ट बीट और फास्ट हो गई थी। वो गहरी गहरी सांसें ले रहा था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे क्या करना है। उधर जान के फेस पे एक स्माइल आ जाती है। तभी वो जान की कमर को, ईबो की कमर को टाइटली पकड़ता है और अपनी तरफ और खींच लेता है और उसे टाइटली होल्ड कर लेता है। ये देखकर तो ईबो और घबरा जाता है। तभी ईबो को फील होता है कि जान उसकी नेक पे छोटे छोटे किसेस कर रहा है। ईबो जो डर जाता है और जान की तरफ देखता है।
जान जो ईबो की तरफ देखता है, ईबो की बड़ी बड़ी आंखों को देखकर जान के फेस पे एक स्माइल आ जाती है। जान कहता है क्या हुआ ईबो? ईबो कहता है जान का आप क्या, क्या, क्या कर रहे हैं? जान कहता है कुछ भी नहीं। ईबो जिसका फेस पूरी तरीके से रेड हो गया था, जिसे देखकर जान जान के फेस पे एक बड़ी सी स्माइल आ जाती है और वो जान को ईबो को और टाइटली हग कर लेता है और कहता है अब सो जाओ। ईबो जो बस जान को ही देख रहा था, जान जो सब लोगों को देखता है, सब लोग अपनी अपनी बातों में बिजी थे। तभी जान ईबो की ईयर के करीब आता है और कहता है बस ऐसे ही चुपचाप लेटे रहो, समझे तुम, और दूर भागने की कोशिश भी मत करना, समझे। ईबो जो जान की ऐसी बात सुनता है तो थोड़ा डर जाता है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट पार्ट हम कल देखेंगे। स्टोरी कैसी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करके बताना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye, take care.